Hello and welcome to life in layers. आज मैं आप लोगों को बताऊंगा एक चीज़ टाइमलाइन के ऊपर जो आप यूज़ करोगे बहुत कम, पर उसका नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उसकी वजह से कुछ चीज़ें हैं आगे जो मैं आपको अच्छे से समझा पाऊँगा। वो हैं lift and extract. Lift उठाना, कुछ चीज़ को उठा रहे हो आप, लिफ्ट कर रहे हो। एक्सट्रैक्ट उठा के खींच के बाहर निकाल रहे हो, पूरे खींच के बाहर निकाल दे रहे हो, एक्सट्रैक्ट। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। टाइमलाइन के ऊपर यूज़ होते हैं, चलिए बताता हूँ क्या है। ठीक है, एक प्रोजेक्ट ओपन किया हुआ है, इसमें मैं गया प्रोग्राम मॉनिटर के इस प्लस साइन पे, यहाँ पर आपको मिलेगा एक लिफ्ट और एक मिलेगा extract. Lift extract कैंसिल करके मैंने, क्योंकि यहाँ पर लिए हुए ही हैं। अभी देखिए मैंने प्ले हेड इस क्लिप पे लिया हुआ और मैंने किया लिफ्ट, कुछ नहीं हुआ। एक्सट्रैक्ट, कुछ नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। तो यूज़ कब होता है? Actually lift and extract use होता है आपके किसी पर्टिकुलर रीजन के ऊपर। जैसे मान लीजिए अगर मैं इस क्लिप के ऊपर एक इन पॉइंट और एक आउट पॉइंट लेता हूँ, तो मैंने ये पर्टिकुलर रीजन आपका सेलेक्ट कर लिया है। चलिए यहाँ से लिया मैंने, ठीक है, ये मैंने सेलेक्ट कर लिया है। अगर अब मैं लिफ्ट करूँगा इसको तो देखिए वो लिफ्ट हुआ। एक मिनट, ठीक है, अभी मैं इसको लिफ्ट करूँगा यहाँ से तो देखिए ये ये लिफ्ट हो गया, यहाँ से उठ गया। अभी वो उठ तो गया है पर उसको रखना कहाँ है? <laughs> आप प्ले हेड यहाँ ला के आप करो कंट्रोल भी, वो बीच का पार्ट उठ के यहाँ आ गया। ठीक है, पर उसने वहाँ पे स्पेस छोड़ दिया है, पर बीच का पार्ट उठ के आप उठा सकते हो। मैंने कंट्रोल जेड किया और ये मेरा, आप ये देखते रहिएगा कीज़ में कौन कौन सी प्रेस कर रहा हूँ। ठीक है, और अगर मैंने यहाँ से इसको किया होता एक्सट्रैक्ट तो क्या होता, मैंने एक्सट्रैक्ट किया तो देखिए उसने स्पेस वहाँ से गायब कर दिया, काइंड ऑफ रिपल डिलीट जैसे हम लोग करते थे, शिफ्ट डिलीट, वैसे कर दिया। अब मैं कंट्रोल भी करूँगा तो वो क्लिप बीच में से उठ के इधर आ गई। ये हो गया आपका lift and extract का काम। अब lift and extract में एक चीज़ और है कि आ, अभी तो ये सिंपल आपकी एक ही ट्रैक है, कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा है। चलिए अभी मैं एक ये ट्रैक लेता हूँ, एक ये ट्रैक लिया, इसको इसको ऊपर डाल दिया और इसको यहाँ डाल दिया। मैं ऑडियो पे फोकस नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। अभी देखिए मैंने यहाँ से ये क्लिप उठाई, पर अगर इसके ऊपर भी कोई क्लिप होती और मुझे उसमें इसको कट करना है ना कि इसमें, तो मैं क्या करूँगा? गेस करिए। अगर आपको मेरी पिछली क्लासेस याद हैं तो शायद आप गैस कर लोगे। आ, वो है ट्रैक टारगेटिंग। जैसे ही मैं देखिए मेरा ट्रैक टारगेटिंग वी वन पर सिलेक्टेड था, तो मेरी क्लिप ये सिलेक्टेड है, जो इन एंड आउट पॉइंट के बीच में ये सिलेक्टेड है। पर जैसे ही मैं इसको वी टू करूँगा तो दोनों सिलेक्ट हो जाएंगे, और वी वन को अगर मैं ऑफ कर देता हूँ तो मेरा ये सिलेक्टेड है। अगर मैं अब यहाँ से लिफ्ट करता हूँ ये मैंने देखिए सेमी कोलन दबाया, लिफ्ट किया, और अगर मैं इसको अब यहाँ पे पेस्ट करता हूँ तो क्लिप कहाँ जानी चाहिए, वी वन, वी टू या वी थ्री के ऊपर। आप देखते हैं वी टू के ऊपर, क्योंकि मैंने ट्रैक टारगेटिंग वी टू के ऊपर की हुई है। पर अगर मैं ट्रैक टारगेटिंग वी थ्री के ऊपर कर दूँ तो क्लिप कहाँ जानी चाहिए, गेस करिए एक बार। अगर मैंने ट्रैक टारगेटिंग इसके ऊपर करा और मैंने कोई क्लिप सेलेक्ट नहीं करी है तो कहाँ जाएगा, <laughs> वी थ्री के ऊपर, क्योंकि ट्रैक टारगेटिंग मैंने वी थ्री पे करी हुई है। और मैंने आप लोगों को, मैंने आप लोगों को बताया है कि ट्रैक टारगेटिंग तभी यूज़ में आती है जब आप किसी भी क्लिप को टाइमलाइन के ऊपर ही कहीं ना कहीं मूव कर रहे हो। ट्रैक वी वन को वी थ्री के ऊपर डाल रहे हो, वी थ्री को वी टू के ऊपर डाल रहे हो, कॉपी पेस्ट कर रहे हो, वहाँ टाइमलाइन के ऊपर ही आपकी ट्रैक टारगेटिंग काम आती है। और सोर्स पैचिंग आपकी तब यूज़ में आती है जब आप प्रोजेक्ट मॉनिटर से या फिर सोर्स मॉनिटर से किसी क्लिप को उठाकर टाइमलाइन के ऊपर लेकर आते हो। सोर्स वाली जगह से उठ के जब कोई क्लिप टाइमलाइन के ऊपर आती है तो आप उसको, उस क्लिप को कहाँ पैच करोगे, कहाँ पर चेपोगे, कहाँ पर चिपकाओगे, वो होती है सोर्स पैचिंग, ठीक है। और जो ट्रैक टारगेटिंग है वो आपकी टाइमलाइन के ऊपर ही काम करती है, इसलिए टाइमलाइन के ऊपर ये काम कर रहा था। आ, मैं कंट्रोल जेड करके वापस करता हूँ, ठीक है। सेम चीज़ उसके साथ होगी, आपका जो extract है सेम चीज़ उसके साथ होगी, बस वो क्या करता है जो स्पेस जो वहाँ रह जाता है उसको भी वहाँ से वो डिलीट कर देता है। सेम चीज़, इसका यूज़ कहाँ करोगे, एप्लीकेशन आपको पता है। कभी-कभी ऐसा होता है कि मान लीजिए आपने पूरी की पूरी क्लिप आपने ड्रैग करके अपने पास टाइमलाइन के ऊपर डाल ली और आपको बीच का कुछ पार्ट चाहिए, वो आप ऑब्वियसली सोर्स मॉनिटर भी कर सकते हो आउट पॉइंट लेके, पर आप कर चुके हो यहाँ पे तो आप भैया पता है तो यूज़ कर सकते हो, पर एक यूज़ है इसका, मैं बताता हूँ। मैं पहले इन एंड आउट पॉइंट हटा देता हूँ, इन एंड आउट पॉइंट हटाए, और अभी मैं क्या करता हूँ इसको भी डिलीट कर देता हूँ यहाँ से, इसको रखता हूँ बस, और इनको डिलीट कर देता हूँ। अभी मान लीजिए आपका ये कोई ट्रैक है, ये यहाँ से निकाल दे, ठीक है। अभी मान लीजिए आपका ये ट्रैक है कोई, आपको एंड पॉइंट कट करना है, तो आप क्या कर सकते हो, जैसे आपका कर्सर यहाँ पहुँचे, यहाँ मैंने दबाया इन, यहाँ दबाना मैंने आउट, और यहाँ पे मैंने किया अपॉस्ट्रॉफी, वो उठ गया वहाँ से, अपॉस्ट्रॉफी दबाया वो उठ गया वहाँ से, ठीक है। एक ये काम है, और अगर आपको पता है तो आप इसका कैसे ना कैसे यूज़ करोगे करोगे। बीच में से किसी क्लिप के बीच में से कोई पार्ट उठा के कहीं और डालना है तो आप लिफ्ट एंड एक्सट्रैक्ट यूज़ कर सकते हो। ऑब्वियसली कंट्रोल एक्स और कंट्रोल वी भी कर सकते हो। देखिए अगर मैंने ये इन पॉइंट लिया और मैंने यहाँ पर आउट पॉइंट लिया और मैंने अब किया कंट्रोल सेलेक्ट, क्लिप सेलेक्ट करके कंट्रोल एक्स, सॉरी ये <laughs> अभी वी थ्री पे थी ना, वी वन में। अभी देखिए जब आ, ये क्या था, मैं बाहर क्लिक करता हूँ, मैं बाहर क्लिक करता हूँ तो मेरा ये वाला पार्ट सेलेक्टेड है क्लिप का, और मैं जब इस पर क्लिक करता हूँ, मैंने कंट्रोल एक्स किया, इस क्लिप को सेलेक्ट करके कंट्रोल एक्स किया तो पूरी क्लिप उठ गई है, है ना। पर कंट्रोल क्लिप सेलेक्टेड है, कंट्रोल एक्स किया, पूरी क्लिप वहाँ से कट हो गई। पर अगर मैं बाहर क्लिक करके रहता हूँ, मतलब मैंने कोई भी क्लिप सेलेक्ट नहीं कर रखी है, अगर अब मैं कंट्रोल एक्स करता हूँ तो देखिए बीच वाला पार्ट उठा है बस, और इसको यहाँ पर आप पेस्ट कर दो, या फिर आप यहाँ पर पेस्ट कर दो, वो भी ओवर राइट कर रहा था, ये भी ओवर राइट कर रहा है, तो कंट्रोल एक्स भी काम करता है। तो मुझे तो सच बताऊँ lift and extract पता है, <laughs> यूज़ करना चाहो तो कर लो भैया, कंट्रोल एक्स से भी मैं वो चीज़ कर पा रहा हूँ, ठीक है। चलो ये हुआ lift and extract का। इसकी वजह से ये ना करना पड़े, इससे अच्छा भी एक चीज़ और है, वो मैं आपको बताऊंगा जब आपको कट करते हो क्लिप्स को, तो एक्चुअली मैं उसको बोलता हूँ जैकॉल। लोमड़ी जानते हैं? लोमड़ी, हाँ लोमड़ी नहीं, लोमड़ी नहीं, जैकॉल क्या होता है देख लेते हैं इंटरनेट पे, मैं भूल गया। फॉक्स होती है ना लोमड़ी तो, गीदड़, जैकॉल इन हिंदी गीदड़ बोलते हैं ना भाई, सियार <laughs> जम्बुक सियार, इंटरनेट पे देखा, मैं मैं कंफ्यूज हो गया, मैं उसको बोलता हूँ jackal, J A C K A L. Next class में बताऊंगा मैं क्या क्या कहना चाहता हूँ इस जैकॉल्स, जैकॉल की मदद से। <laughs> चलिए ओके, बाय बाय।